नमस्कार, मैं आस्था स्वागत करती हूँ आपका n27news में। आइए रुक करते हैं आज के मुद्दे की ओर। ये तो सभी जानते हैं कि प्लास्टिक प्रदूषण का एक मुख्य अंग है, साथ ही प्लास्टिक सभी के लिए जानलेवा है। प्लास्टिक में मौजूद उसके सूक्ष्म कण यानी माइक्रोप्लास्टिक के खतरे को लेकर भारत समेत बाकी देश भी चिंता जताते हैं। अलग-अलग परीक्षणों के बाद वैज्ञानिकों का कहना है कि प्लास्टिक के सूक्ष्म कण मानव के शरीर के लिए जानलेवा है। अब पहली बार वैज्ञानिकों को सब्जियों के ऊतक में भी माइक्रोप्लास्टिक की मौजूदगी का पता चला है, जिससे ये स्पष्ट होता है कि बैक्टीरिया रक्त वाहिकाओं के माध्यम से मानव ऊतक में चले जाते हैं। हालांकि इससे पहले प्लास्टिक के कण खून और इंसानी फेफड़ों के अंदर काफी गहराई में पाए जा चुके हैं। अब पेंट तथा भोजन के डिब्बाबंदी में इस्तेमाल होने वाले माइक्रो प्लास्टिक के कणों का इंसानी शिराओं में मिलना यह स्पष्ट करता है कि वातावरण में बढ़ता इसका जहर हमारी नसों तक में घुल चुका है। कुछ समय पहले अजन्मे शिशुओं के गर्भनाल में भी माइक्रोप्लास्टिक के होने का पता चला था। अब नसों में इसका पाया जाना गंभीर चिंता का विषय बन गया है। हाल ही में एक टेस्ट के दौरान वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि प्लास्टिक को ज़्यादा टिकाऊ बनाने वाले पदार्थ थैलेट के संपर्क में आने से खासकर महिलाओं में डायबिटीज़ का खतरा बढ़ सकता है। वैज्ञानिकों का कहना है कि इससे पहले किसी भी टेस्ट में यह जांच नहीं की गई थी कि माइक्रोप्लास्टिक रक्त वाहिकाओं में घुसपैठ या फिर उसे पार कर सकता है। उनके मुताबिक नसों में मिले माइक्रोप्लास्टिक के ये कण पांच अलग-अलग प्रकार के प्लास्टिक पॉलीमर के थे, जो पहले से अलग थे। नसों में इनकी मौजूदगी शिराओं के अंदरूनी हिस्सों को नुकसान पहुंचा सकती है, जिसे ये समय बीतने के साथ ब्लॉक कर सकती है। हम आपको बता दें कि वैज्ञानिकों को नसों में माइक्रोप्लास्टिक के जो कण मिले हैं, उसमें सिंथेटिक पेंट, वार्निश, इमिलिन आदि में इस्तेमाल होने वाला अल्काइड रेसिन, खाद्य पैकेजिंग, शिपिंग बॉक्स, बैग, कागज, प्लास्टिक फॉइल में चिपकने के लिए उपयोग होने वाले घटक, पीवीएससी प्लास्टिक पॉलीमर को जोड़ने, लचीले पैकेजिंग उत्पादन के बनाने में इस्तेमाल होने वाला तार, केबल, पाइप में परत बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाले नायलॉन और EBOH, EVA के भी अंश शामिल थे। इससे पहले अमेरिका के केमिकल सोसाइटी ने कुल सैंतालीस नमूनों में मानव अंगों की जांच की, जिसमें उन्हें प्लास्टिक संदूषण मिला। मनुष्य के फेफड़े, यकृत और गुर्दे में प्लास्टिक के होने की संभावना बताई गई है। सभी टेस्ट के बाद पता चला है कि प्लास्टिक शरीर की कोशिकीय की कार्यप्रणाली को प्रभावित करता है। वैज्ञानिकों का कहना है कि प्लास्टिक के महीन कण सांस लेने या किसी भी अन्य प्रकार से हमारे शरीर में पहुंच जाते हैं। साथ ही टेस्ट में ये भी पता चला है कि ये कण हमारे डेली लाइफस्टाइल में इस्तेमाल किए जाने वाले टूथपेस्ट, क्रीम से लेकर हमारे भोजन, यहाँ तक कि हवा और पानी में भी माइक्रोप्लास्टिक बैक्टीरिया में एंटीबायोटिक में तीस गुना बढ़ा सकते हैं। एनवायरमेंटल इंटरनेशनल ने भी ये बताया है कि पृथ्वी के प्रत्येक कोने में पहुंच चुका है, जो अब अजन्मे शिशुओं के गर्भनाल में भी पाया गया है। ये बहुत ही चिंता का विषय है क्योंकि भ्रूण के विकास में गर्भनाल अहम भूमिका निभाता है।
जहां किसी भी जहरीली चीज़ का पहुंचना काफ़ी घातक साबित होगा। इसको 18 से 40 वर्ष की आयु की महिलाओं पर जांच के दौरान इसमें से चार में माइक्रोप्लास्टिक के कण पाए गए थे। ये कण मां के साथ उनके गर्भ में मौजूद बच्चों पर भी इसका असर पड़ेगा। वैज्ञानिकों के अनुसार माइक्रोप्लास्टिक को शरीर में जाने से रोकने के लिए सबसे बेहतर और कारगर तरीका ये बताया है कि प्लास्टिक का निर्माण और उपयोग कम किया जाए। आज के लिए इतना ही। ऐसी ही खबरों को जानने के लिए फॉलो करें N27news को।
आप देख रहे हैं N27news, पकड़ हर खबर पर।